कलेक्टरेट में तलवार बाजी करने वाले दो यूवक गिरिफतार श्री गंगानगर के कोतवाली पुलिस ने बुधवार शाम को जिला कलेक्टरेट में दो यूवकों पर तलवार से हमला करने वाले दो आरोपियों को बुधवार राद को गिरिफतार कर लिया दोनों युवकों को गुरुवार दोपहरबाद अदालत में पेश करके रिमान पर लिया जाएगा थाना पर भारी हनमाना राम बिश्नोई ने बताया कि हमले में पुरानी अबादी के वार नमबर 11 के निवासी विक्रम सिंग राजपूत और घंशाम लिंबा बुरी तरह से घायल हो गए थे दोनों को जिला अस्पताल में भरती करवाया गया था इनके बयान पर मुकदमा दर्च करके जाँच शुरू की गई पुलिस ने बिती राथ हमलावर राहूल वर्मा जो कि पुरानी अबादी का निवासी है और पिएचेडी कॉलोनी के निवासी आकाश उर्फ काली को गिरफतार कर लिया प्रारमेक जांच में सामने आया कि राहूल वर्मा डियवी स्कूल में कक्षा बारवी में पढ़ता है इसे स्कूल में विक्रम राजपूत का भाई राहूल राजपूत कक्षा दस्वी में पढ़ता है दोनों चात्रों के बीच कई दिनों से तना तनी चल रही थी राहुल वर्मा ने राहुल राजपूत को बुद्वार को हमला करने की धम की दी थी राहुल वर्मा ने हमला करने वाले अपने दोस्त आकाश उर्फ काली को बुलाया था जगड़े के आशंका होने पर विक्रम राजपूत अपने दोस्त घंशाम लिंबा को साथ लेकर अपने भाई राहूर राजपूत को स्कूल से लेने गया था जब ये युवक गंगा सिंग चौक पर पहुँचे तो हमलावरों ने हमला कर दिया जान बचाने के लिए विक्रम राजपूत और घंशाम लिंबा कलेक्टेट में घुसे तो हमलावरों ने वहाँ पहुँच कर तलवार से हमला कर दिया गौरतलब है कि हमलावर कार में सवार होकर आये थे इनके पास तलवार थी पुलिस ने घायल विक्रम राजपूत और घंशाम लिंबा के बयान पर गुधवार रात ही मुकदमा दर्च कर लिया था अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महतवपून खपरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SPT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर